नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष अंतिल फिर हाजिर हो गया हूं आपके सामने। आज मैं जिक्र करूंगा national party. National party का दर्जा किस प्रकार से किसी संगठन को या किसी political parties को दिया जाता है और कौन-कौन से दर्जे होते हैं जो किसी पार्टी को दिए जाते हैं और उनके फायदे क्या होते हैं, उनके ऊपर मैं आप लोगों से चर्चा करूंगा। आपने अक्सर कई पार्टियों के बारे में सुना होगा, जैसे कि bjp है, Congress है, BSP है, एसपी है, समाजवादी पार्टी है ना, सीपीआई, सीपीएम, बहुत सारी पार्टियों के बारे में हम लोग जानते हैं और दर्जे उनको दिए जाते हैं किसके द्वारा, वो तो मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले समझना हमारा मौलिक अधिकार है। जी हां, आर्टिकल नंबर 19 सब क्लॉज 3, यानी कि 19 ब्रैकेट में 3, 19 3 के तहत हमारा मौलिक अधिकार पड़ता है, हम किसी भी प्रकार के संगठन को या राजनीतिक दल को बना सकते हैं। तो पहली बात तो यह है, political parties का दर्जा क्या होगा वो तो बात की बात है। राजनीतिक दल बना कौन सकता है? कोई भी, आप, मैं, कोई भी इंसान कभी भी किसी भी समय, दिन रात 24 घंटे 365 दिन कभी भी किसी दल को बना सकते हैं, political parties को बना सकते हैं, और ये आपका और मेरा मौलिक अधिकार है। हां, उसको दर्जा किस कैटेगरी का मिला है वो एक बात की बात है। हम जानते हैं हमारे देश में तीन प्रकार के दर्जे एक प्रकार से दिए जाते हैं election commission के माध्यम से। अब भैया मैंने तो पार्टी बना ली, मान लो मेरी पार्टी का नाम है गैलेक्सी एक्सिस। अब गैलेक्सी एक्सिस एक national party होगी या फिर स्टेट पार्टी होगी या फिर अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी होगी। अनरिकॉग्नाइज्ड को लोग समझते हैं कि नहीं, इसको तो मान्यता प्राप्त है ही नहीं, ये तो पार्टी है ही नहीं। नहीं, मौलिक अधिकार है मेरा, फंडामेंटल राइट्स है तुम्हारा, आप कभी भी राजनीतिक दल को बना सकती हैं। और election commission की वेबसाइट पर जाओ, अपने एक फॉर्म भरो, पार्टी का नाम लिखो, उसका चिन्ह बनाना है, मतलब चूज करना है, चिन्ह सेलेक्ट करो, हैं, कौन होगा अध्यक्ष, कौन होगा ट्रेजरर यानी कि खजांची, कौन होगा उपाध्यक्ष, कौन कौन उसके मेंबर हैं। आप आज की आज election commission की वेबसाइट पर जाकर political parties को अपना नाम दर्ज करवा सकते हो, लेकिन वो पार्टी कहलाएगी अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी। ऐसी पार्टियां भारत में बहुत सारी हैं, ये मान के चलो 2796 पार्टी हैं आज की अगर मैं बात करना चाहूं जिसको अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी का दर्जा प्राप्त है। सर जब अनरिकॉग्नाइज्ड है तो रिकॉग्नाइज कैसे हो सकती है? रिकॉग्नाइजेशन अलग होता है, अनरिकॉग्नाइजेशन अलग होता है। हां, यही कंफ्यूजन है। असल में election commission तीन प्रकार की मान्यता देता है। एक, जो भी अपना नाम election commission में दर्ज करवाता है political parties के तौर पर, वो कहलाती है अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी।
अब उसका जनता में क्या रुतबा है उस दल का? देखो, हर पार्टी अपने आप में बहुत बड़ी होती है, हर बंदा, हर पार्टी अपने आप को महान समझती है, लेकिन जनता में उसकी कितनी पैठ है, जनता में उसका कितना दम है, उसके आधार पर उसको स्टेट पार्टी या National Party का दर्जा दिया जाता है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, पार्टी तो तुम चाहे आज बना लो, लेकिन वो पार्टी कहलाएगी अनरिकॉग्नाइज, गैर मान्यता प्राप्त पार्टी, संगठन उसको कहलाया जाएगा। अब उसके बाद मान लो आज मैंने गैलेक्सी एक्सिस political party बना दी है, गैलेक्सी एक्सिस पार्टी। बाद में जनता में मेरा क्या रुतबा बना, जनता में मेरा कितना प्यार है, जनता कितनी जनता कितनी लोग मुझे चाहते हैं, उसके आधार पर डिपेंड करता है मेरी पार्टी स्टेट पार्टी होगी या National Party होगी। फिलहाल हिंदुस्तान में आठ National Party हैं और चौवन स्टेट पार्टीज हैं। तो सबसे पहले National Party को तो आप नहीं समझ पाओगे, पहले आपको पता चलना पड़ेगा स्टेट पार्टी का दर्जा कैसे मिलता है, क्योंकि सबसे पहले तो यही दर्जा मिलेगी, बाद में National Party बनेगी। सर, कोई पार्टी सीधी National Party बन सकती है? बिल्कुल बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है, लेकिन बनती नहीं। आम आदमी पार्टी बन सकती थी लेकिन बन नहीं पाई एक टाइम पर जब उसने धूम मचाई थी। कुल मिला के अब मेरी बात समझिएगा कि किस प्रकार से किसी पार्टी को स्टेट पार्टी का दर्जा दिया जाता है। मान लो किसी प्रकार के इलेक्शन है, गौर सुनना, मेरी पार्टी का नाम है गैलेक्सी पार्टी। आज election commission की वेबसाइट पर या फिर उसके दफ्तर में जाके मैंने अपनी पार्टी को का नाम दर्ज करवा दिया है, तो मेरी पार्टी कहलाएगी अनरिकॉग्नाइज पार्टी। कौन सी पार्टी? अनरिकॉग्नाइज। अब स्टेट पार्टी बनना है या National Party बनना है, उसके आधार पर कुछ तरीके हैं, उसके कुछ नियम और कायदे हैं। जैसे कि स्टेट पार्टी, मान लो एमएलए या एमपी का इलेक्शन है, सर राज्यसभा का नहीं, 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 लोकसभा का एमपी, क्योंकि लोकसभा के एमपी का चुनाव जनता करती है। और मैंने आपसे क्या कहा है, जनता में तुम्हारी पार्टी का कितना कितना बड़ा रुतबा है, जनता के अंदर कितना बड़ा रुतबा है, कितना बड़ा नाम है, उसके आधार पर ही डिसाइड election commission करता है कि उसको स्टेट पार्टी बनाए या National Party बनाए। तो ध्यान से समझना, जिन नेताओं का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है उन्हीं नेताओं के इलेक्शन की बात मैं कर रहा हूं। मान लो एमएलए है, एमएलए जैसे यूपी में इलेक्शन हो रही है, किसकी? एमएलए की इलेक्शन हो रही है। 2019 में इलेक्शन हुए थे पूरे हिंदुस्तान में, तो किसके इलेक्शन हुए? लोकसभा की। लोकसभा एक, हिंदुस्तान एक, संसद एक और उसके अंदर लोकसभा एक। एमएलए एमपी का इलेक्शन हो रहा है सर, इसमें से बताओ किसका? किसी का भी इलेक्शन हुआ, मेरी पार्टी है गैलेक्सी पार्टी, और मैंने सभी जगह अपने अपने किरदार, अपने अपने कैंडिडेट उतार दिए, सभी सीटों पर, सभी जगह पर मेरे लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं। और हुआ क्या, हम सब के सब हार गए। मैं भी हार गया, मैं भी कहीं से इलेक्शन लड़ा था, मेरे यार दोस्त, मेरे दोस्त जितने भी थे कैंडिडेट थे, सब के सब हार गए। कोई बात नहीं, हार गए कोई बात नहीं, लेकिन इलेक्शन में वैलिड वोट का आठ परसेंट मेरी पार्टी को मिल गया।
सर वैलिड वोट मतलब वैध मत। सर वैध मत मतलब मान लो उत्तर प्रदेश के इलेक्शन है या पूरे हिंदुस्तान के इलेक्शन है, कोई भी इलेक्शन है, इलेक्शन में वोटिंग हुई है एक लाख, एक करोड़ लगभग लगभग बीस लाख, इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, ठीक है, एक करोड़ बीस लाख लोगों ने वोट डाली है, एक करोड़ बीस लाख लोगों ने वोट डाली है मान लो। और हुआ क्या, हम सब के सब हार गए, मेरी पार्टी के सारे के सारे बंदे हार गए हैं, लेकिन एक लाख बीस, एक करोड़ बीस लाख वोटों में से जो वैध मत होगी, सर वैध मतलब लीगल वोट मतलब election commission ने कहा कि नहीं उस इलाके में धांधलेबाजी हुई है, मशीनों के साथ छेड़छाड़ हुई है, या उस इलाके में मशीनों में गड़बड़ अपने आप हो गई थी, तो वो जो वोट है वो हो गई cancel. बीस lakh vote cancel, बीस lakh vote cancel, बीस लाख वोट कैंसल, तो वोट कितनी बची? एक करोड़। अगर एक करोड़ बीस लाख में से बीस लाख लोग बीस लाख वोटों को कैंसिल कर दिया गया तो वोट कितनी बची? एक करोड़। एक करोड़ का आठ परसेंट अगर मेरी पार्टी हासिल कर देती है, सारे हार गए, हम सब के सब हार गए, लेकिन एक करोड़ का आठ परसेंट, सर एक करोड़ कहां से आया? मान गया है, इमेजिन कर लो, मान लो एक करोड़ बीस लाख वोट गिरी है, दी गई है वोटें, और उसमें से बीस लाख को election commission ने कैंसिल कर दिया है, बची कितनी? एक करोड़। एक करोड़ का अगर आठ परसेंट, आठ परसेंट वोट मेरी पार्टी ले जाती है, एक करोड़ का आठ परसेंट होगा आठ लाख। मैं हार गया, लेकिन दस हजार वोट मुझे मिली थी, हार गया। मेरा एक दोस्त था रवि, रवि भी हार गया, लेकिन पंद्रह हजार वोट उसको भी मिली थी। मेरे एक दोस्त था परीक्षित, वो भी हार गया, लेकिन एक लाख वोट उसको भी मिली थी। मेरे एक दोस्त था विकास, वो भी हार गया, लेकिन पचास हजार वोट उसको भी मिली थी। मेरा एक वोट था कुलदीप, वो भी हार गया। एक दोस्त था, माफ माफ किया, वोट नहीं, दोस्त था कुलदीप, वो भी हार गया, लेकिन तीस हजार वोट उसको भी मिली थी। इसी प्रकार से देखते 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 हम सब हार गए, लेकिन टोटल लीगल वोट का आठ परसेंट वोट हमारे पार्टी के लोगों को मिली है। एक करोड़ बीस लाख अगर टोटल वोट गिरी थी, पड़ी थी, तो उसमें से बीस लाख हटा दो, क्योंकि election commission ने हटाई है, उसने कहा यह अवैध है, इलीगल है, तो एक करोड़ का आठ परसेंट राउंड फिगर करूं तो आठ लाख बनता है। अगर हमारी पार्टी को मिल जाती है तो हमारी पार्टी स्टेट पार्टी घोषित कर दी जाएगी। एक तरीका, एक तरीका मान लो एमपी का इलेक्शन है, दूसरा तरीका मान लो एमपी का इलेक्शन है, आठ परसेंट आठ परसेंट छोड़ो, सात परसेंट वोट में भी काम चल जाएगा। सात छोड़ो, साढ़े सात में भी काम चल जाएगा। साढ़े सात भी छोड़ दो, छह परसेंट में भी काम चल जाएगा। छह परसेंट के वोट अगर मुझे मिल जाती है तो भी मेरी पार्टी स्टेट पार्टी, राज्य स्तर की पार्टी घोषित कर दी जाएगी। लेकिन साथ साथ में एक एमपी जीतना चाहिए मेरा, एक एमपी। मतलब हरियाणा का इलेक्शन है, हरियाणा में टोटल दस एमपी है लोकसभा की, दस एमपी। पूरे हरियाणा में सिर्फ छह परसेंट वोट मिले मुझे, मेरी पार्टी को सिर्फ छह परसेंट। लेकिन लेकिन एक एमपी भी जीत गया मेरा, एक एमपी जीत गया, मतलब जनता में सही नाम है, एक एमपी जीता है मेरा, तो मेरी पार्टी स्टेट पार्टी बन जाएगी। मान लो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में अस्सी एमपी है लोकसभा की, और सभी के सभी सीटों पर मेरे दोस्त, मेरे साथी, मेरे कार्यकर्ता इलेक्शन लड़ रहे थे, सब के सब हार गए हैं। छह परसेंट वोट में काम चल जाएगा। अगर सभी के सभी हार गए तो आठ परसेंट वोट लेनी पड़ेगी। लेकिन अगर एक एमपी जीत गया मेरा तो आठ परसेंट की जरूरत नहीं है, साढ़े सात परसेंट में भी काम चल जाएगा, सात परसेंट में भी काम चल जाएगा, साढ़े छह परसेंट में भी काम चल जाएगा, छह परसेंट में भी काम चल जाएगा। लेकिन एक एमपी मेरी पार्टी का जीतना चाहिए तो स्टेट पार्टी बन जाएगा। इतना सिंपल तरीके से समझना है तुम लोगों को। मान लो एमएलए के इलेक्शन है, एमएलए के इलेक्शन में छह परसेंट में काम चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा, लेकिन साथ साथ में दो एमएलए जीतने चाहिए मेरे। जैसे उत्तर प्रदेश है, चार सौ तीन एमएलए है, कितने? चार सौ तीन। मेरी galaxy party, Galaxy Axis party सभी सीटों पर चुनाव लड़ा और ज्यादातर सीटों पर हार भी गए। सिर्फ दो एमएलए जीते, दो, चार सौ तीन में से दो बंदे हमारी पार्टी के जीते, दो बंदे। तो अगर दो बंदे जीत गए तो आठ परसेंट की जरूरत नहीं है, हम्म, साढ़े सात, सात, साढ़े छह, नहीं, छह परसेंट में काम चल जाएगा। मतलब अगर दो एमएलए मेरी पार्टी के जीते हैं प्लस छह परसेंट वोट मेरे पास है तो मेरी पार्टी उत्तर प्रदेश की स्टेट पार्टी घोषित कर दी जाएगी, या रा-, राजस्थान की, या पंजाब की, या तमिलनाडु की, या महाराष्ट्र की, वो चाहे कहीं की बात हो रही हो। तो अगर मेरा एक भी बंदा नहीं जीता एमएलए और एमपी के इलेक्शन में, तो कितनी वोट चाहिए मुझे? कोई नहीं जीता तो आठ परसेंट वोट। अच्छा, अगर मैं एमपी की बात करूं, एमपी के इलेक्शन में छह परसेंट में काम चल जाएगा, क्योंकि आठ परसेंट बहुत बड़ी होती है। इतने बड़े यूपी में आठ परसेंट लोग मुझे चाहते हो, मेरी पार्टी को चाहते हो, उसको प्यार करते हो, मोहब्बत करते हो, बहुत बड़ी बात है। तो कोई बात नहीं, आठ नहीं छह में काम चल जाएगा, एक एमपी होना चाहिए। छह परसेंट में काम होना चाहिए, मेरी पार्टी के पास दो एमएलए होने चाहिए।
ठीक है। और सर अगर छह परसेंट वोट भी नहीं मिला तो? हाँ, तो फिर एक नेक्स्ट तरीका भी बनता है, और वो तरीका बनता है एमएलए के इलेक्शन हो, मान लो एमएलए के इलेक्शन, एमएलए के इलेक्शन में तीन परसेंट एमएलए या फिर तीन एमएलए, जो भी ज्यादा हो, जो भी ज्यादा हो मेरी पार्टी के पास होने चाहिए। सर ये क्या कहा? तीन परसेंट एमएलए या तीन एमएलए, जो ज्यादा हो। सर ये क्या कहा? मैं बताता हूं। मान लो हरियाणा में नब्बे एमएलए है, नब्बे एमएलए है हरियाणा, मान लो नहीं है ही नब्बे, नब्बे का तीन परसेंट, हम्म, हम्म, नब्बे का तीन परसेंट, नौ तिया सत्ताईस, टू पॉइंट सेवन, यानी कि तीन एमएलए, तीन एमएलए या फिर तीन एमएलए। अब मुझे बताओ तीन एमएलए ज्यादा है, मतलब नब्बे का तीन परसेंट ज्यादा है, तीन परसेंट यानी कि तीन एमएलए या फिर तीन एमएलए ज्यादा क्या है? बताओ, तुम बताओ, तीन एमएलए ज्यादा है या तीन एमएलए ज्यादा है? सर तीन एमएलए ज्यादा है। अबे कौन सा तीन है? <laughs> मतलब, मतलब मेरी पार्टी स्टेट पार्टी बन जाएगी। बोला सर ये है क्या? ये तो मतलब, ये तो आप तो मतलब अलग ही गोली दे रहे हो। तीन एमएलए ज्यादा है या तीन एमएलए ज्यादा है, इसका क्या मतलब था? मैं दूसरा तरीका लेता हूं। मान लो यूपी की बात करना चाहूं, उत्तर प्रदेश में 403 एमएलए है, 403 का तीन परसेंट है, चार तिया बारह, लगभग लगभग बारह एमएलए, बारह एमएलए ज्यादा है या फिर तीन एमएलए ज्यादा है? सर बारह एमएलए ज्यादा है। तो उत्तर प्रदेश में मेरी गैलेक्सी पार्टी को एक परसेंट भी वोट नहीं मिली, कोई बात नहीं सर, आठ परसेंट छोड़ो ना सर, छह परसेंट छोड़ो ना सर, सात, अबे छोड़ो ना। उत्तर प्रदेश के चुनाव में मेरे को कितने परसेंट वोट मिली फर्क नहीं पड़ता है। एमएलए का तीन परसेंट या तीन एमएलए, जो भी ज्यादा हो, 403 का तीन परसेंट पड़ेगा बारह के आसपास, बारह तेरह के आसपास। तो अगर और तीन एमएलए, इन दोनों में ज्यादा क्या है? बारह। तो मेरी पार्टी के पास बारह एमएलए जीतने चाहिए तो मैं यूपी की स्टेट पार्टी घोषित कर दिया जाऊंगा। मेरी पार्टी को उत्तर प्रदेश की राज्य स्तर की पार्टी घोषित कर दिया जाएगा। अब मैं एक और एग्जांपल लेता हूं, मैं एग्जांपल लेता हूं सिक्किम का। सिक्किम का, सिक्किम में एमएलए पड़ते हैं बत्तीस एमएलए, बत्तीस का तीन परसेंट सर तीन तिरानवे जीरो पॉइंट नाइन, यानी कि एक एमएलए।
या फिर तीन एमएलए, इन दोनों में ज्यादा क्या है सर? तीन एमएलए। तो सिक्किम में मेरी पार्टी के तीन एमएलए अगर जीत जाते हैं तो मेरी पार्टी सिक्किम में स्टेट पार्टी घोषित कर दी जाएगी। तीन परसेंट एमएलए या तीन एमएलए, जो भी ज्यादा हो, अगर मेरी पार्टी हासिल कर लेती है, मेरा दल, राजनीतिक दल हासिल कर लेता है, हासिल कर लेता है, तो हम स्टेट पार्टी घोषित कर दिए जाएंगे। हरियाणा के केस में तीन परसेंट बनता है तीन, और तीन एमएलए ये तो बराबर है, तो कुछ भी लिया हो तू। यूपी के केस में तीन परसेंट बनता है बारह, राउंड फिगर तेरह भी कह सकती हो, या तीन एमएलए, ज्यादा क्या है, ज्यादा ज्यादा क्या है तीन परसेंट, तो यूपी के केस में बारह एमएलए मेरे जीतने जरूरी है। और अगर मैं बात करना चाहूं सिक्किम के केस में तीन परसेंट जो बनेगा एक एमएलए, बत्तीस का तीन परसेंट जीरो पॉइंट नाइन समथिंग, तो वो बनेगा एक एमएलए। अब जीरो पॉइंट नाइन ये थोड़ा ना कहोगे आधा एमएलए चल जाएगा या घुटनों तक का एमएलए चल जाएगा, अरे राउंड फिगर एक एमएलए या फिर तीन एमएलए, ज्यादा क्या है तीन एमएलए। तो इस हिसाब से आप लगा सकते हो अंदाजा कैसे आपको स्टेट पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है। मैंने यहां पर चार कंडीशन आपको बताई है, चार कंडीशन। पहली कंडीशन, एमएलए या एमपी का इलेक्शन हो रहा है, मेरा एक भी बंदा नहीं जीता, कोई बात नहीं, लेकिन लीगल वोट, वैध मतों का आठ परसेंट मेरे पास है, मेरी पार्टी स्टेट पार्टी। मेरा एक एमपी जीत गया, एमपी के इलेक्शन में एमपी एक जीत गया, तो आठ परसेंट की जरूरत नहीं है, छह परसेंट वोट में मेरा काम चल जाएगा। या फिर एमएलए के इलेक्शन में भाई साहब आठ परसेंट वोट समझते हो बहुत ज्यादा हो जाती है, इतनी वोट नहीं मिलती कई बार, क्योंकि भारत में पॉलिटिकल पार्टियां बहुत ज्यादा है। या फिर एमएलए के इलेक्शन में छह परसेंट में भी काम चल जाएगा, आठ की जरूरत नहीं है, छह में भी काम चल जाएगा, लेकिन साथ साथ काम तब चलेगा जब दो एमएलए मेरे जीते हूं, दो एमएलए मेरे जीते हूं, तभी छह परसेंट में काम चलेगा। सर एक एमएलए जीता हुआ तो नहीं, फिर मुझे आठ परसेंट लानी पड़ेगी, फिर मेरा काम नहीं चलेगा। सर जीरो एमएलए हुए तो नहीं, छह परसेंट वोट में काम नहीं चलेगा, मेरा वो काम चलेगा आठ परसेंट वोट में। और लास्ट कंडीशन क्या थी, तीन परसेंट एमएलए या फिर तीन एमएलए, जो भी ज्यादा हो। और इसको मैंने आप लोगों को समझा दिया है किस प्रकार से वाली घटना बनती है। क्लियर हुआ? उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आया होगा। तो ऐसे किसी पार्टी को स्टेट पार्टी का दर्जा दिया जाता है। आ ग्रेट। अब बात करता हूं मैं national party का दर्जा। National party का दर्जा कैसे मिलता है, ध्यान से समझना।
अगर मेरी पार्टी, अगर मेरी पार्टी जिसका नाम मैंने अभी लिया था गैलेक्सी पार्टी, चार या चार से ज्यादा राज्यों में, स्टेट्स में स्टेट पार्टी घोषित हो जाती है, तो मेरी पार्टी को National Party का दर्जा दिया जाएगा। सर मतलब, मतलब हरियाणा के इलेक्शन में मेरे सारे बंदे हार गए, लेकिन आठ परसेंट वोट जीत गए, तो हरियाणा में स्टेट पार्टी। यूपी का इलेक्शन है, एमपी का, एमपी का, एमपी का, यूपी के अंदर एमपी के इलेक्शन में मेरी पार्टी के लोग खड़े हैं, एक एमपी जीत गया और टोटल वोटों का लीगल वोट, लीगल वोट छह परसेंट जीत गया, तो यूपी में नेशनल पा-, स्टेट पार्टी बन जाऊंगा। बिहार में मान लो एमपी के इलेक्शन है, एमएलए के इलेक्शन है, दो एमएलए जीत गए और छह परसेंट वोट मिल गई, तो बिहार में भी स्टेट पार्टी बन जाऊंगा। और मान लो सिक्किम में तीन परसेंट या तीन एमएलए वाला फॉर्मूला मैंने वो अचीव कर लिया, तो सिक्किम में भी स्टेट पार्टी बन जाऊंगा। तो हरियाणा में स्टेट पार्टी, यूपी में स्टेट पार्टी, बिहार में स्टेट पार्टी, सिक्किम में स्टेट पार्टी बन गया मैं National Party. मेरी पार्टी National Party के दर्जे के दायरे में आ जाएगी और इस प्रकार से मेरी पार्टी National Party कहलाएगी। कम से कम चार राज्य, चार से ऊपर वो चाहे कितने भी हो, लेकिन कम से कम चार राज्यों में आपको National Party का, स्टेट पार्टी का दर्जा मिलना चाहिए, राज्य स्तर की पार्टी का दर्जा मिलना चाहिए। उम्मीद करता हूं ये वाली बात समझ में आ गई होगी। कंडीशन एक, कंडीशन नंबर टू, ये condition number one, condition number two, Lok Sabha seat का, लोकसभा का दो परसेंट हो और वो भी तीन अलग-अलग राज्यों से। लोकसभा के दो परसेंट एमपी मेरी पार्टी के हों, वो भी तीन अलग-अलग राज्यों से। बोला सर मतलब, मतलब जैसे लोकसभा है, लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस एमपी है और 543 का अगर मैं दो परसेंट निकालूं तो चौवन दुनी, ठीक है, एक सौ आठ के आसपास बनेगा, राउंड फिगर ग्यारह। तो मेरा बंदा, मेरा मानना पड़ेगा पांच सौ तैंतालीस का दो परसेंट हो जाएगा ग्यारह एमपी। अब मेरे पास ग्यारह एमपी होने चाहिए लोकसभा में, लेकिन तीन अलग राज्यों से, हरियाणा से एक, यूपी से एक और बिहार से मान लो नौ, एक एक नौ हो गया, तो मेरी पार्टी National Party कहलाएगी। दो परसेंट एमपी लोकसभा की तीन अलग-अलग राज्यों से, तीन अलग-अलग राज्यों से, मान लो यूपी से है तीन, बिहार से है तीन और पंजाब से है तीन एमपी मेरी पार्टी के, नहीं बनूंगा। तीन तीन छह और तीन नौ, नहीं हुआ। या फिर मान लो हर इंडिया में कितने राज्य हैं, आपको सभी को पता होगा भारत में कितने राज्य हैं, अट्ठाईस। लोकसभा के चुनाव हुए और अट्ठाईस के अट्ठाईस राज्यों में मेरी पार्टी के बंदे दो दो आए जीतकर। हरियाणा से दो बंदे जीत गए, पंजाब से दो बंदे, उत्तर प्रदेश के दो बंदे, बिहार से भी दो बंदे, अट्ठाईस राज्यों से हर राज्य से दो दो बंदे जीत गए और छप्पन एमपी है मेरे पास। मैं चौड़े में, ओए होए, national party, national party, छप्पन एमपी मेरे पास, नहीं बनूंगा, national party नहीं बनूंगा। क्यों नहीं बनूंगा? क्योंकि दो परसेंट एमपी, पांच सौ तैंतालीस का दो परसेंट बनता है ग्यारह, ग्यारह एमपी मेरे होने चाहिए तीन अलग अलग राज्यों से। सर बराबर नहीं, बराबर नहीं, बराबर कैसे हो जाएगा? चाहे एक राज्य से पांच हो, एक राज्य से पांच हो, एक राज्य से एक हो, या किसी राज्य से चार हो, फिर दूसरे से चार हो, एक से तीन हो, या फिर एक राज्य से दो हो, दूसरे राज्य से भी दो हो, तीसरे राज्य से, ए, सात हो। टोटल ग्यारह एमपी होने चाहिए कम से कम तीन अलग अलग राज्यों से। अट्ठाईस राज्य हैं और सभी राज्यों से दो दो एमपी जीत गए, तो मेरे पास कितने एमपी? छप्पन। फिर भी national party नहीं बढ़ूंगा मैं ना। सेकंड नंबर फॉर्मूले के तहत मैं national party नहीं बन सकता, नहीं बन सकता, नहीं बन सकता। मेरी पार्टी को नेशनल दर्जा नहीं दिया जाएगा। उम्मीद करता हूं ये दो परसेंट वाला केस भी आप समझ गए होंगे। दो परसेंट तीन अलग राज्यों से, दो परसेंट बनेगा ग्यारह, ग्यारह आंकड़ा होना चाहिए, ग्यारह एमपीओ का आंकड़ा होना चाहिए मेरी पार्टी के पास तीन राज्यों से कम से कम। हालांकि एक बात बताओ, मेरी पार्टी के पास ग्यारह, तुम्हारी पार्टी के पास छप्पन, मेरी पार्टियों ने तीन राज्यों में ग्यारह कमा लिए, तुम्हारी पार्टियों ने अट्ठाईस राज्यों में दो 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 करते करते छप्पन कमाए, तब भी तुम्हारी पार्टी national party नहीं बनेगी, मेरी पार्टी national party बनेगी। तुम कहोगे सर मेरे पास छप्पन है, हाँ तो होगा तेरा छप्पन इंच का सीना जो भी है, नहीं है। उम्मीद करता हूं यह वाला कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा, है ना। दो कंडीशन और एक तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन national party बनने की, वो कंडीशन ये होगी छह परसेंट वोट, छह परसेंट वोट, छह परसेंट वोट, छह परसेंट वोट, लीगल वोट का छह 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 परसेंट वोट चार राज्यों से। मान लो हरियाणा में छह परसेंट वोट मिल गई, यूपी में छह परसेंट वोट मिल गई, बिहार में छह परसेंट वोट मिल गई, तमिलनाडु में छह परसेंट वोट मिल गई, और प्लस चार एमपी मेरे पास हैं लोकसभा के।
सर ये चार एमपी कहां से? चाहे खाली हरियाणा से, चाहे खाली यूपी से, चाहे खाली बिहार से चार एमपी, या छह, छह खाली तमिलनाडु से, या फिर एक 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 एमपी सभी जगह से मेरा जीता हो, या फिर छह परसेंट वोट हरियाणा से, छह परसेंट वोट यूपी से, छह परसेंट वोट बिहार से, छह परसेंट तमिलनाडु से और चार एमपी जीत गए मध्य प्रदेश से। तो यार इतने राज्यों में दबदबा है मेरा, चाचा विधायक हमारे, सुना होगा, तो भाई साहब National Party का दर्जा मिल जाएगा। चार राज्यों में छह छह परसेंट हो लीगल वोट, वैध मतों का मत मुझे मिला हो, लीगल वोट्स मेरी पार्टी को मिले हों और टोटल चार एमपी हों, चाहे वो चार एमपी अकेले हरियाणा से हों, चाहे वो चार एमपी अकेले यूपी से हों, चाहे ये चार एमपी हरियाणा से हो, यूपी से हो, बिहार से हो, तमिलनाडु से हो, चाहे चारों राज्यों से एक एक हो और चाहे चारों राज्यों से हो ही ना। हरियाणा में छह परसेंट वोट लोकसभा के चुनाव में मिल गई, लेकिन सारे हार गए मेरे बंदे। बिहार में छह परसेंट वोट मिल गई, लेकिन मेरे सारे कार्यकर्ता हार गए, उम्मीदवार हार गए। बिहार में छह परसेंट वोट मिल गई, लेकिन सारे हार गए। राजस्थान में भी हार गए और मध्य प्रदेश में छह परसेंट वोट नहीं मिली, लेकिन चार एमपी जीत गए, चार एमपी जीत गए, तो मेरी पार्टी National Party बन जाएगी। तो स्टेट पार्टी का ये चार फॉर्मूला महत्वपूर्ण है, उम्मीद करता हूं आप लोग समझ में आ गया होगा। और National Party बनने का दर्जा election commission तब देगा जब आप चार या फिर चार से ज्यादा राज्यों में स्टेट पार्टी बनोगे। सर स्टेट पार्टी कैसे बनते हैं बताया ना मैंने आपको। एक, दो, लोकसभा का दो परसेंट एमपी तुम्हारे पास होने चाहिए, वो भी तीन राज्यों से, वो भी तरीका तुम समझ गए होगी। और तीसरा जो मैंने आपको बताया, चार अलग अलग राज्यों से छह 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 परसेंट लोगों वोट मेरे को मिले और प्लस चार एमपी मेरे पास हो। कई लोग कहेंगे पता है तुम्हें सभी राज्यों से एक एक एमपी ना, अगर सभी राज्यों से एक एक एमपी बन गया तो ये तो वो वाला फॉर्मूला हो गया, वो स्टेट पार्टी वाला, स्टेट पार्टी का सेकंड फॉर्मूला याद करना, ये तो वो वाला फॉर्मूला बन जाएगा ना, वो नहीं। छह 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 छह, चार राज्यों से वोट मिल जाए परसेंट लीगल वोट वैध मत, और चार एमपी मेरे पास हो, National Party हम बन जाएंगे। इस प्रकार से भारत में आठ National Party है जिनके नाम, स्थापना दिवस कब स्थापित हुई थी और जनरल सेक्रेटरी हो या प्रेसिडेंट हो, फिलहाल उन पार्टियों का कौन है। सबसे पुरानी पार्टी Congress उन्नीस सौ पचासी में बनी थी, सब जानते होंगे। Bharatiya Janata Party, Communist Party, Communist Party of India Marxist, CPM, CPM, Congress पूरे हिंदुस्तान में है, जनता पार्टी भी पूरे हिंदुस्तान में है। अब जाहिर सी बात है national party है तो ज्यादातर इलाकों में दबदबा होगा। लेकिन ये सीपीआई और सीपीएम ये वेस्ट बंगाल में ज्यादा पावरफुल है, दोनों के दोनों पश्चिम बंगाल में। बहुजन समाज पार्टी हम जानते हैं यूपी मायावती, मायावती की पार्टी है। और तृणमूल Congress ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल मेन गढ़ है, गढ़, लेकिन कई राज्यों में दबदबा है, तभी तो national party है, है ना। नेशनलिस्ट Congress पार्टी शरद पवार, शरद पवार तुमने सुना होगा, महाराष्ट्र में मेन दबदबा है, महाराष्ट्र में मेन दबदबा है। नेशनल पीपल्स पार्टी सिंगमा मेघालय, मेघालय में तुमने सुना होगा मेन दबदबा मेघालय में है, है तो कई जगह और भी। फायदे क्या होती हैं? कई प्रकार के। जैसे अगर आप स्टेट पार्टी हो गए तो आपका कोई चुनाव चिन्ह होगा। चुनाव चिन्ह जैसे सपोज करो आम आदमी पार्टी है, उसके पास झाड़ू है केजरीवाल के पास, तो दिल्ली के अंदर स्टेट पार्टी है केजरीवाल की, तो उसका चुनाव चिन्ह है झाड़ू, तो दिल्ली में किसी और को झाड़ू नहीं मिलेगी। लेकिन हां, बिहार में किसी पार्टी को झाड़ू मिल सकती है, हां तमिलनाडु में झाड़ू मिल सकती है, बिहार में, वो केरला में झाड़ू मिल सकती है, क्योंकि वो स्टेट पार्टी। लेकिन अगर आप बन जाते हो national party, और जैसे हाथ का निशान है Congress का, पूरे हिंदुस्तान में किसी को हाथ का निशान नहीं मिल सकता क्योंकि national party है Congress. कश्मीर से कन्याकुमारी, गुजरात से अरुणाचल, हाथ का निशान वो केवल Congress के पास रहेगा। कमल का निशान पूरे हिंदुस्तान में वो किसके पास रहेगा? bjp के पास रहेगा। ये सभी के निशान हैं, आप लोगों ने देखा होगा, ये सिक्कल और वो जो थोड़ी सी गेहूं के दाने होते हैं सीपीआई के, ये सिक्कल, दराती और हथौड़ा सीपीएम के, हाथी BSP का, ये थोड़े से घास और फूल तृणमूल Congress के, घड़ी एनसीपी के, और ये किताब जो नेशनल पीपल पार्टी जो पड़ती है सिंगमा साहब की, मेघालय में मेन पार्टी बनती है। तो national party जब आप बन जाते हो तो आपका जो चुनाव चिन्ह, चुनाव चिन्ह बहुत मैटर करता है। मान लो मैं किसी पार्टी का नहीं हूं, किसी भी पार्टी का आजाद उम्मीदवार हूं, मुझे दे दिया जाए सपोज करो पंखा, पंखा, पंखा मेरा चुनाव चिन्ह, पंखा, पंखा, मैं जीता, मैं लड़ा, बहुत अच्छा लड़ा, बहुत अच्छा, मैं हार गया, और अगली बार चलो मैं दूर रह गया, अगली बार ये पंखा मिल गया किसी और का, भले ही मैं हार गया, लेकिन लोगों को पता होगा वो पंखे वाला ठीक था, पिछली बार हार गया, इस बार बढ़ाएंगे, लेकिन इस बार पंखा किसी और को मिल गया, तो मेरी जो वोट थी वो किसी और को चली गई। तो जब आपकी पार्टी स्टेट पार्टी या national party बनती है तो उसका जो सिंबल होता है चुनाव चिन्ह, वो पक्का हो जाता है। National party का चिन्ह पूरे हिंदुस्तान में पक्का, उनके अलावा किसी और को नहीं मिलेगा। बस शर्त यह है, जैसे BSP है, BSP का हाथी है, और National Party BSP बनी थी लेट, और असम में एक पार्टी है जिसका चुनाव चिन्ह हाथी है। अब यूपी की पार्टी के पास भी हाथी है मायावती, और असम की पार्टी के पास भी हाथी है। अब मायावती की पार्टी National Party बन जाती है, तो मायावती पूरे हिंदुस्तान में हाथी का प्रयोग कर सकती है चुनाव चिन्ह के तौर पर, लेकिन असम में नहीं कर सकते क्योंकि असम में ऑलरेडी कोई पार्टी है हाथी की। मेरे ख्याल में तुम समझ रहे हो। मान लो अरविंद केजरीवाल के पास झाड़ू है चिन्ह के तौर पर, समझ रहे हैं हम लोग, और महाराष्ट्र में भी किसी के पास झाड़ू है, और कल को अरविंद केजरीवाल की पार्टी नेशनल लेवल की बन जाती है, तो अरविंद केजरीवाल चुनाव चिन्ह के तौर पर पूरे हिंदुस्तान में झाड़ू का प्रयोग कर सकता है, लेकिन महाराष्ट्र में नहीं, क्योंकि वहां पर किसी और के पास झाड़ू है। अरविंद केजरीवाल को वहां पर किसी और चुनाव चिन्ह का प्रयोग करना पड़ेगा, ना कि उसका चुनाव चिन्ह छीना जाएगा, क्योंकि वहां की स्टेट पार्टी है। प्लस आप इलेक्शन कैंपेन करते हो, बहुत फायदे होते हैं। सरकारी एक सेकंड, सरकारी जो टीवी होता है, सरकारी चैनल जो होते हैं, चाहे वो टीवी के हों चाहे रेडियो के हों, वहां पर आप लोगों को भाषण, अपने एड देने का मौका मिलता है। प्लस National Party कितना खर्चा कर दे, कोई भी पार्टी कितना भी खर्चा कर दे, कोई हिसाब किताब नहीं। वरना एमपी के इलेक्शन में, एमपी के इलेक्शन में 70 लाख से ऊपर तुम खर्चा नहीं कर सकते, एमएलए के इलेक्शन में 27 लाख से ऊपर खर्चा नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो भी बातें हैं तो वो National Party या स्टेट पार्टी पर लागू नहीं रह पाती है। बहुत सारे फायदे हो जाते हैं, टैक्स से बच जाते हैं, करो खर्चा जितना भी करना है खर्चा, एक्सपेंडिचर आउट काउंटिंग काउंटिंग नहीं होता उस मामले का। तो इस प्रकार से पार्टी, पार्टी तो तुम कभी भी बना लो, जैसे कि मैंने यहां पर बताया था आप लोगों को, इस प्रकार की भारत में political party है, इतनी है National Party, इतनी है स्टेट पार्टी, इतनी है अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी, और टोटल पार्टी है इतनी। लेकिन भाई साहब, जनता में तुम्हारा दबदबा कैसा है उस आधार पर तुम लोगों को स्टेट पार्टी या National Party का दर्जा मिलेगा। और सबसे ज्यादा फायदा होता है चुनाव चिन्ह का, तुम्हारा चुनाव चिन्ह पक्का हो जाएगा। उसके बाद इलेक्शन के खर्चे का, पार्टी कितना भी खर्चा कर दे, लेकिन एक पर्टिकुलर व्यक्ति उसको सोच समझ के वही खर्चा करना पड़ेगा जो कि लिखित में है। एमपी के इलेक्शन में 70 लाख, एमएलए के इलेक्शन में इस प्रकार से 27 से 40 लाख आप खर्चा कर सकते हो। तो वो सारी बातें यहां पर मैटर करती है। उम्मीद करता हूं ये मुद्दा आप लोगों को समझ में आया होगा। फिर मिलूंगा अगले मुद्दे के साथ अगली क्लास में। नमस्कार।